बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जो कहते हैं उसको कान खोलकर सुन लीजिए। तेजस्वी यादव कहते हैं कि जो ज्यादातर आबादी है उसके पास जमीन नहीं है, जो कम लोग हैं उनके पास ज्यादा जमीन है और यही लैंडलॉर्ड हैं, मतलब कि यही जमींदार हैं। और इसके बाद वह जब चंद लोगों के पास ज्यादा जमीन होने का जिक्र करते हैं तब कहा जाता है कि क्या अब जो जाति आधारित जनगणना हुई है उसमें जमीन का डेटा जुटाया गया है और अब सरकार के पास वह डेटा आ चुका है कि किस जाति के पास ज्यादा जमीन है, किस जाति के पास कम जमीन है। और बिहार सरकार के पास भूमि सुधार आयोग का जो रिपोर्ट था, जो उसके तरफ से कहा गया था, उसको लागू करने का मौका है, तो क्या लागू कर दिया जाएगा? और इसका मतलब क्या यह होता है कि आप राजपूत हैं, भूमिहार हैं, पंडित हैं, आपके पास 50 बीघा जमीन है, किसी दूसरे जाति के लोगों के पास 10 कट्ठा जमीन है, तो आपके जमीन को सरकार छीन लेगी और उसको दे देगी। क्या इसका मतलब यह है? सब पर एक एक करके बातचीत करेंगे, आपको सारी कहानी बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहली बात, अपने दिमाग से इस बात को निकाल दीजिए कि चाहे आप किसी भी जाति के हैं और चाहे आपके पास 50 बीघा जमीन है, चाहे 100 बीघा जमीन है, उस जमीन को सरकार छीन लेगी। ऐसा नहीं हो सकता। सरकार आपके जमीन को लेकर दूसरों को नहीं दे सकती, ऐसा कतई नहीं किया जा सकता। लेकिन सरकार कर क्या सकती है, आप इस बात को समझिए। अब भूमि सुधार आयोग जो होता है, जो उसने सिफारिश की है, 2006 का बात है, लेकिन अब तक सरकार उसको लागू नहीं कर पाई, क्योंकि बड़े-बड़े आईएएस, आईपीएस, मतलब कि ऑफिसर लॉबी, बड़े-बड़े नेता जो हैं वो अंदर खाने विरोध कर देते हैं, सरकार डर जाती है, रुक जाती है। लेकिन अब तेजस्वी यादव इशारा कर रहे हैं इस पर बोलकर, तो क्या होगा? तो होगा यह कि आपके पास अगर 100 बीघा खेत है, 30 बीघा खेत है, आप खेती खुद नहीं कर रहे हैं बल्कि खेती आप दूसरे को दे रहे हैं, जो बटाईदार के रूप में आपके खेत पर अपना मेहनत से, अपने मेहनत से फसल उपजाता है और आप उस फसल में से आधा आधा हिस्सा बांट लेते हैं, तो उस पर सरकार नियम ला देगी। अब उसका नियम क्या आ जाएगा या क्या हो सकता है? तो कहा जा रहा है कि जो सिफारिश है भूमि सुधार आयोग की, वह सिफारिश यह है कि बटाईदारों को अगर कभी भी आप हटाना चाहते हैं कि अब वो हमारा खेत ना बोए, तो उसके लिए आपको एक कानूनी प्रक्रिया के तहत गुजरना होगा। मतलब कि ऐसा नहीं होगा कि आप जब मन करे तब अपना खेत वापस ले लेंगे, बल्कि बटाईदारों का अपना अधिकार होगा। अब एक और बात समझिए, बटाईदारों के पास एक पर्ची होगी, वो पर्ची लीगल पर्ची होगी, सरकार का दस्तावेज होगा और उस पर्ची के बदौलत उस जमीन पर बटाईदार बैंक से लोन ले लेगा, कर्ज ले सकता है और यह उसका अधिकार होगा। जैसे आपके नाम पर जमीन है तो आप कर्ज लेते हैं, ठीक इसी प्रकार से अब जब बटाईदार लीगल होगा, बटाईदार सरकार के नजर में वैध होगा, उसका रिकॉर्ड होगा, तो बटाईदारों को वो फायदा मिलेगा। अगर जमीन पर फसल नष्ट हो जाए तो जो पैसा आएगा वो बटाईदार के पास आएगा, ना कि खेत के मालिक के पास आएगा। यह है भूमि सुधार आयोग की कुछ सिफारिशें जिसको लेकर कहा जा रहा है कि सरकार इसको लागू करवा सकती है। लेकिन अगर किसी के दिमाग में यह बात है कि जमीन छीनकर सरकार किसी को बांट देगी तो यह सरासर गलत है। ऐसा उस रिपोर्ट तक में, उस सिफारिश तक में कहीं नहीं कहा गया है। अब जो तेजस्वी यादव बात को कहते हैं कि ज्यादातर कम लोगों के पास ज्यादातर खेती योग्य भूमि है, यह बात एक प्रकार से सही भी है। कई सारे जगहों पर कहा जाता है कि 10% की बिहार की जो आबादी है उसके पास 50% खेतों पर कंट्रोल है, मतलब कि 50% जो भूमि है उस पर उसका कंट्रोल है और 10% की वो आबादी जो है उसमें अगड़ों की जनसंख्या ज्यादा है, मतलब कि भूमिहार है, राजपूत है, ब्राह्मण है, और इनका भूमि पर स्वामित्व जो है, जो उनका जो कब्जा है वो अन्य जातियों के मुकाबले ज्यादा है। और फिलहाल तेजस्वी यादव कहते हैं कि यही लैंडलॉर्ड है कि कम लोगों के पास ज्यादा जमीन, और शायद अब वो इशारा कर रहे हैं कि भूमि सुधार के सिफारिशों को लागू किया जाए या लागू करने के बारे में सरकार विचार कर रही है। अब आगे देखते रहिए कि और क्या कुछ खबर और क्या कुछ अपडेट आता है। जो भी जानकारी आएगी सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात जाते जाते आपको यह भी बता दें कि बटाईदारों को जो हिस्सा मिलता है उसको लेकर के भी सिफारिश की गई है उस कमेटी के द्वारा। उसमें कहा गया है कि बटाईदार अगर अपने फसल का सारा का सारा खर्च उठाता है उसको पैदा करने के लिए, तो उसका 70 से 75% अनाज में हिस्सा होगा। अगर जो मालिक है वह भी पैसा देता है तो मालिक और बटाईदार के बीच 60 और 40 के आधार पर बंटवारा होगा, मतलब कि 60% अनाज पर जो दावा होगा वो बटाईदार का होगा। आगे तमाम और जो जानकारी आएगी आप तक हम पहुंचाएंगे। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।